हेलो आपका स्वागत है मेरे चैनल हेल्ग केर पे आज हम देखने वाले हैं कैशियुम के बारे में यह कैशियुम का सीरप है suspension of calcium with vitamin D3 and vitamin B12 200 ml का है यह कौन से भी medical store पे आपको अविलेबल है लेकिन यह जो मैंने आपको दिखा रही हूं सीरपी जो है आपको government दवा खाने पे जैसे कि अगर आप अपने बच्चों का इलाज जो है government hospitals में करा रहे हैं तो आपको वहाँ पे यह मिल जाएगा और इसके जो कोई भी charges नहीं रहते हैं आपको free जो है government hospitals में मिलते हैं अगर आपके babies में calcium की कमी है उनका तीट जो है वो बराबर समय पे नहीं आ रहा है चलना जो है वो सही समय पे नहीं कर रहे हैं तीट भी आ रहा है तो अच्छे से बराबर नहीं आ रहा है बहुत टेड़े मेरी आ रहे हैं बचा चल नहीं रहा है समय हो गया चलने का लेकिन चल रहा है, तो यह सब calcium की कमी के वज़े से यह सब दिककत होती है, अगर आपके babies में calcium की कमी है तो यह प्रप्रम आपने संबगा, तो इसलिए अगर आपका बेबी जैसे की सूस्त रहता है, बहुत चिरच्रा करता है, चलता नहीं है अच्छे से या तीत नहीं आ रहा है तो बहुत ही खाने में दिक्कत कर रहा है खा नहीं रहा है तो यह सब के वज़े से अपनी डॉक्टर को जरूर दिखाईए जो है सब का वज़े कैल्शिम की कमी होती है या खून की कमी होती है बच्चों में अगर कैल्शिम की कमी होती है तो बहुत चिर्चिर करते हैं और ममी इसको जो है वह समझ में नहीं आता है क्या करना है क्या नहीं इसके लिए अपने डॉक्टर्स को जरूर दिखाईए अगर आपका बेबी जो चिर्चिर कर रहा है इसके लिए अपने डॉक्टर्स को जरूर दिखाईए इसके लिए अपने डॉक्टर्स को पहले ही दिखाना स्टार्ट कर दीजिए अगर आपके बेबी में कैल्शिम की कमी है तो आप यह जरूर दीजिए और विटामिन D3, B12 यह बहुती लाब दायक रहता है बच्चों के लिए कैल्शिम जो है वो भरपुर मातरा में इसमें अवेलेबल है अपने बेबी को जो है आप दो टाइम यह कैल्शिम की सीरप दे सकते हैं अगर अपका बेबी बेबी 1 यहर से अपो है तो आप 5 mil तक आप अपने बेबी सको दे सकते हैं जैसे कि 2015 आधा चमच आप अपने बेबी सके हैं इसकी जो प्राईज है यह मैंशिन नहीं किया गया है लेकिन फिर भी आपको गया है तो आपको 160, 170 या 100 के अंदर आपको मिल जाता है यह जो है आप इसकी expiry date देख सकते हैं 23 है 2023 तक है आप देख सकते हैं यह जो है आपको इसली medical stroke मिल जाएगा लेकिन ब्रैंड जो है वो अलग रहेगा 200 ml का भी रहेगा इसकी साइड एफिक कुछ नहीं है अगर आपका बेबी को जादा देते हैं तो हो सकता है हलका सा लूज मोशन हो से अलावा और कोई भी साइड एफिक्ट नहीं है इसके बारे में मैंने आपको सब कुछ बता दिया यूजिस क्या है इसके प्राइज, डोसिस, साइड एफिक्ट अगर आपको अच्छा लगी तो लाइक और शेयर क काना मत बूलेगा थैंक यू सो मच